चनकापुर के कोलार नदी घाट पर उत्तर भारतीय परिवारों द्वारा छठ महापर्व मनाया गया। यहाँ अल सुबह से ही समाज की महिलाएं सूर्य को अर्घ देने पहुंची। सूर्योदय होते ही महिलाओं ने पारंपरिक गीत गाते हुए सूर्य को दूध से अर्घ दिया। गणगौर घाट पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर गोताखोरों की व्यवस्था की गई थी। यहाँ सुबह पाँच बजे से ही उत्तर भारतीय परिवारों का आना शुरू हो गया था। समाज की महिलाओं ने गन्ने की झोपड़ी बनाकर दीप जलाए। सूप में पूजन सामग्री रखकर सामूहिक रूप से व्रती महिलाओं ने छठी माता की पूजा अर्चना की। सूर्य को अर्घ देने के दौरान फोटो और सेल्फी लेने को लेकर भी उत्साह दिखाई दिया। कोलार नदी में महिलाओं द्वारा दीपदान भी किया गया। समाज की समिति द्वारा आयोजन स्थल पर प्रसाद वितरण की व्यवस्था भी की गई। कोलार नदी घाट पर छठ पर्व को लेकर मेले से नजारा हो गया। बच्चों ने आतिशबाजी कर खुशी मनाई। विदित हो कि कोराडी, खापरखेड़ा जैसे बड़े शहर और इसके आसपास के इलाकों में बड़ी तादाद में उत्तर भारतीय परिवार है, जो हर साल कोलार नदी घाट, कनान नदी घाट पर छठ महापर्व मनाते हैं। नहाए खाए के साथ पर्व की शुरुआत हुई थी। व्रती महिलाओं ने 36 घंटों का निर्जला व्रत रखकर परिवार की सुख शांति की कामना सूर्य देवता से की। यहाँ स्थानिक प्रशासन द्वारा पर्व से पहले ही सफाई व्यवस्था पूरी कर ली गई थी। कुछ समाज के सामाजिक कार्यकर्ताओं ने भी पहल कर आवश्यक सुविधाएं मुहैया करवाई। मंत्री तथा स्थानिक आमदार सुनील केदार इन्होंने भी अपनी उपस्थिति दर्ज कर उत्तर भारतीय भाइयों तथा बहनों को शुभकामनाएं दी। इस मौके पर माजी ग्राम पंचायत सदस्य रिंकू सिंह द्वारा कार्यक्रम का संचालन किया गया। कार्यक्रम में जिला परिषद सदस्य प्रकाश खापरे, वहीं सुनील केदार ने बताया कि छठ महापर्व को लेकर शासन प्रशासन द्वारा हर साल की तरह बेहतर व्यवस्था की गई। छठ पर्व कार्यक्रम की सफलता के लिए सुरेश चौधरी, महेंद्र सिंह, राजेंद्र सिंह, अशोक शर्मा, मुन्ना भैया, गुलाब मिश्रा, प्रवीण विवेकर, मोहन मिश्रा, विमल ओझा, मोहन थापा, आकाश विश्वकर्मा, जगदीश गोल्डी प्रसाद, छोटेलाल मिश्रा, अबोध मामा, हर्षल बोनोदे, रामप्रसाद यादव, चंद्रभान मल, पप्पू प्रसाद, कैलाश दुबे, नितेश वर्मा, प्रतीक बोनोदे, अभिषेक सिलम, शुभम तिवारी, पवन धुर्वे इन्होंने अथक प्रयास किया।
अवसर पे यहाँ के पंचायत सदस्य राहुल तिवारी जी को बहुत बहुत तहे दिल से शुभकामनाएं देता हूँ। उनके साथ प्रकाश खापरे जी, उनके साथ रिंकू और सारे को सूर्य भगवान के पास जो हमारे बहनों ने और माता ने जो आज वहाँ पे पूजा की, अर्चना की, उसके तहत मैं इतना ही बोल सकता हूँ कि उनकी पूजा बिल्कुल यहाँ पे रंग लाएंगी और यहाँ से corona बहुत जल्दी दूर दूर भाग जाएगा और सबके जीवन में खुशहाली का मौका जरूर आएगा, ऐसा विश्वास देता हूँ। छठ पूजा की सबको बधाई देता हूँ।
INBCN के लिए कोलार नदी घाट चनकापुर से अरुण महाजन की रिपोर्ट।